बोटपूर जिला में लगातार बढ़ रही अपराद के बाद पुलिस के दुआरा अपरादियों पर दबिश बनाने की तमाम कोशिश की गई जिसके बाद भी अपरादी पुलिस के लिए रोजाना चुनोती बन रहे हैं ताजा मामला भुजपूर जिला के नवादा थाना छेतर का है जहाँ पर एक अपरादी को बैंक का एटियम तोड़ते हुए रंगे हाथ बैंक कर्मियों ने धर्दब हो जा बताते चले पूरा मामला आरा के नवादा थाना छेतर का है जहाँ पर एक अपरादी दुआरा इंडियन ओवर्सीज बैंक का एटियम तोड़ने की कोशिश की जाड़ी थी जिस दौरान लाइव वीडियो फूटेज देखते हुए बैंक कर्मी तुरंट एटियम में पहुँच गए और अपरादी को धर्द पोजा हाला कि इस दौरान अपरादी जो है बचने के लिए अपने हाथों का नस काट लेता है ताकि वो किसी तरह वहाँ से बच के निकल है बौजूद इसके बैंक कर्मियों ने तौरित करवाई करते हुए नवादा थाना की पुलिस को सूचना दी और नवादा थाना पुलिस मौके पे पहुँच अपरादी को धर्द पोजा और इलाज के लिए सदर अस्पताल लेकिया इस दौरान बैंक कर्मियों ने क्या पुष्टाज करने के दौरा आपने नवाधान को उत्री बीच में ये बंदा उन्पंट्रोल हो गया आपना नस काट लिए तो हमने इनवाधान आये पिर पुष्टाज हो रहे हैं आप लोग ने सिस बैंक का एट्यम था इंडियों मर्सीज बैंच कहां पर है यह माहाना प किस तरह से बैंक कर्मी ने बताया कि यह जो अपराधी है एटियम का वो हिस्सा तोड़ने की कोशिस कर रहा था जहां से बैंक के कर्मी एटियम में पैसा डालते हैं लेकिन अपराधी का यह जो कोशिस था बैंक के एटियम को चूरी करने का कोशिस वो पूरी तरह से नाकाम रहा क्योंकि बैंक के कर्मी काफी सतर्कत है किसी भी तरह की घटना को लेकर और लाइफ सिसी टीवी फूटेज के अधार पर बैंक कर्मी कुरंस एटियम पहुंच गया और ये अपराधी धर दबोचा गया फिलाल जो गिरफतार अपराधी है उसका आरा सदर अस्पताल में इ बर्ज कर ली गयी है और आगे की करवाई की जा रही है दिन गार। कर देर दें